हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे one academy यूट्यूब चैनल पे। आज हम आपके साथ हिमाचल प्रदेश की घाटियों के बारे में कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जो हमारे हिमाचल के सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारे पास पहला क्वेश्चन है, सनावर, डगसाई और कसौली कस्बे किस घाटी में स्थित है? इसमें हमारे पास ऑप्शन ए है सरसा, ऑप्शन बी है क्यारदादून और ऑप्शन सी है सपरून और ऑप्शन डी है हमारे पास कुनिहार। तो इसमें हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए सरसा। तो सनावर, डगसाई और कसौली जो कस्बे हैं वो सरसा घाटी में स्थित है। और इसमें जो हमारे पास ऑप्शन बी है क्यारदादून, ये जो है ये सिरमौर जिले में स्थित है और क्यारदादून घाटी को जो है वो पोंटा घाटी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट हमारे पास सुपरून घाटी है और सपरून घाटी जो है ये सोलन जिले में है और कुनिहार घाटी जो है ये भी सोलन जिले में स्थित है। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के मंडी और कुल्लू जिलों को कौन सी घाटी जोड़ती है? हमारे पास ऑप्शन ए है जलोड़ी, ऑप्शन बी है दुलची, ऑप्शन सी है पादरी और ऑप्शन डी है कुकटी। तो इसमें हमारे पास जो राइट आंसर है वो है हमारे पास ऑप्शन बी, तो दुलची जो है वो हमारा राइट आंसर है। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हिमाचल प्रदेश की कुल्लू घाटी में नहीं है? Option A Nehru Kund, option B Roerich art gallery, option C Nagar Mahal और ऑप्शन डी तपोवन। तो इसमें जो नेहरू कुंड, रोरिक आर्ट गैलरी और जो नगर महल है ये तीनों जो है वो कुल्लू जिले में स्थित है। और हमारे पास जो ऑप्शन डी है तपोवन, ये जो है ये धर्मशाला में स्थित है। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन डी जो है वो हमारा राइट आंसर है, तपोवन जो है वो धर्मशाला में स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यारदादून घाटी किस जिले में स्थित है? Option A Sirmaur, option B Solan और option C Mandi, option D Bilaspur. तो इसमें जो हमारा राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जो क्यारदादून घाटी है ये सिरमौर जिला में स्थित है। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोसार गांव की किन दो घाटियों के बीच कुंजुम देवी का मंदिर स्थित है? इसमें हमारे पास ऑप्शन ए है बांदला और दावी वैली और इसमें हमारे पास ऑप्शन बी है कुनिहार और अर्की, हमारे पास ऑप्शन सी है स्पीति और लाहौल और हमारे पास ऑप्शन डी है बल और गुटकर।
तो इसमें जो हमारे पास राइट आंसर है वो है हमारे पास ऑप्शन सी। इसमें जो बंदला और दावी घाटी है ये बिलासपुर जिला में स्थित है और कुनिहार और अर्की जो है ये सोलन जिला में स्थित है और बल और गुटकर जो है ये मंडी जिला में स्थित है। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन सी स्पीति और लाहौल जो है ये हमारा राइट आंसर है। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुलगन घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिला में है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है किन्नौर, ऑप्शन बी है लाहौल स्पीति, ऑप्शन सी है कुल्लू और ऑप्शन डी है हमारे पास चंबा। तो इसमें जो मुलगन घाटी है वो हमारे किन्नौर जिला में स्थित है। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन ए जो है ये हमारा राइट आंसर है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन्नौर जिले की सबसे सुंदर घाटी है। Option A Morang, option B Ribba, option C है कानम और ऑप्शन डी है सांगला। तो इसमें हमारा ऑप्शन डी जो है ये हमारा राइट आंसर है सांगला। तो सांगला घाटी जो है ये किन्नौर जिले की सबसे सुंदर घाटी है। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलंग घाटी किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ए है हमारे पास सोलन, ऑप्शन बी है कुल्लू, ऑप्शन सी है चंबा और ऑप्शन डी है कांगड़ा। जो सोलंग घाटी है वो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में स्थित है। तो हमारा ऑप्शन बी जो है वो हमारे पास राइट आंसर है। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, धाविन और चौंतो घाटी किस जिले में स्थित है? हमारे पास ऑप्शन ए है Mandi, option B Una, option C Bilaspur, option D Hamirpur. तो दाविन और चौंतो घाटी जो है वो बिलासपुर जिला में स्थित है। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन सी जो है वो हमारा राइट आंसर है। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, पतन घाटी किस जिले में है? Option A Sirmaur, option B Kullu, option C Lahaul Spiti, option D Kinnaur. तो इसमें हमारे पास ऑप्शन सी जो है वो हमारा राइट आंसर है। पतन घाटी जो है वो लाहौल स्पीति जिले में स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इमला बिमला घाटी हिमाचल प्रदेश की किस जिले में है? ऑप्शन ए है हमारे पास चंबा, ऑप्शन बी है कुल्लू, ऑप्शन सी है मंडी और ऑप्शन डी है शिमला। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन सी जो है वो हमारा राइट आंसर है मंडी। तो इमला बिमला घाटी जो है ये मंडी जिले में स्थित है। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानतलाई झील किस घाटी में स्थित है? ऑप्शन ए सैंज घाटी, option B Manikaran, option C Banjar और ऑप्शन डी नैनगाहर।
तो इसमें हमारा ऑप्शन बी जो है वो हमारे पास राइट आंसर है मणिकरण। तो मानतलाई झील जो है ये मणिकरण घाटी में स्थित है। मानतलाई झील जो है ये पार्वती नदी का उद्गम स्थल है। यहाँ से जो है पार्वती नदी निकलती है। और जो नैनगार घाटी है इसमें जो है हमारी नीलकंठ झील जो है वो नैनगार घाटी में स्थित है। और जो नैनगार घाटी है ये लाहौल स्पीति में है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामरू गांव किस घाटी में स्थित है? Option A Hangrang, option B Mulgan, option C Sangla और ऑप्शन डी सोरंग। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन सी जो है ये हमारा राइट आंसर है। तो कामरू गांव जो है वो सांगला घाटी में स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूल घाटी किस जिले में स्थित है? Option A Kinnaur, option B Lahaul Spiti, option C Chamba और ऑप्शन डी मंडी। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन ए जो है ये हमारा राइट आंसर है। यूल घाटी जो है ये किन्नौर जिले में स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में निम्न में से किसे देवताओं की घाटी कहा जाता है? इसमें हमारे पास ऑप्शन ए है कांगड़ा घाटी, ऑप्शन बी है महासू घाटी, ऑप्शन सी है चंबा घाटी और ऑप्शन डी है कुल्लू घाटी। तो इसमें हमारा ऑप्शन डी जो है ये हमारे पास राइट आंसर है। कुल्लू घाटी को जो है वो देवताओं की घाटी कहा जाता है। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूपीन घाटी किस जिले में स्थित है? हमारे पास ऑप्शन ए है कुल्लू, ऑप्शन बी है किन्नौर, ऑप्शन सी है मंडी और ऑप्शन डी है चंबा। तो इसमें हमारे पास जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। तो रूपीन घाटी जो है वो किन्नौर जिले में स्थित है। ये हमारी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।